तैरना सीखना है तो पानी में उतरना ही होगा। किनारे पर बैठकर कोई गोताखोर नहीं बनता है। कुछ कमाल करके दिखाना है तो थोड़ी रिस्क तो लेनी पड़ेगी और मैदान में उतरना पड़ेगा, तब जाकर कहीं वृषभ राशि वाले लोगों को मई 2023 के महीने में सक्सेस मिलेगी। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali और आप देख रहे हैं वृषभ राशि 2023 मई राशिफल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें। <clears throat> आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो फिलहाल मैं 23 अप्रैल को दिल्ली हूं, 24 अप्रैल मुंबई, 29 और 30 अप्रैल को बनारस, 4, 11, 29 मई में दिल्ली, 5 मई हल्द्वानी नैनीताल, 21 मई पुणे और 26 मई को मुंबई रहूंगा। अगर आप भारत से बाहर रहते हैं तो मैं फिलहाल 6 और 7 मई को काठमांडू, 13 से 17 मई सिंगापुर, 27 28 मई दुबई, 8 से 30 जून तक यूएस, कनाडा और यूके की यात्रा पर रहूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, 19 मई शनि जन्मोत्सव पर आप जोधपुर आमंत्रित हैं। यहां पर विशेष आपको अनुष्ठान में भाग लेना होगा, साथ में गुरु दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं और कुंडली का विश्लेषण होगा। मेरे प्रिय वृषभ राशि वाले दर्शकों, आज सबसे पहले राशिफल के कार्यक्रम बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की। कौन सी डेट पर आपको अलर्ट रहना है, कौन सी आपके लिए शुभ डेट्स है। बिजनेस एंड वेल्थ की बात करेंगे, <clears throat> जॉब एंड प्रोफेशन की बात करेंगे, फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की बात करेंगे, स्टूडेंट एंड लर्नर की बात करेंगे, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद यादगार और शानदार कैसे बने मई, इसके होंगे विशेष उपाय। लेकिन शुरुआत ग्रहों के परिवर्तन से। <clears throat> देखिए, 2 मई से शुक्र सेकंड हाउस मिथुन राशि में चले जाएंगे, अपने घर से निकलकर मित्र के घर में। 10 मई से मंगल सेकंड हाउस से चले जाएंगे थर्ड हाउस में, यहां पर हो जाएंगे वो नीच राशि के। 14 मई से सूर्य आपकी राशि वृषभ राशि में आ जाएंगे। 15 मई से बुध ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, वो भी मेष राशि में, और 30 मई से शुक्र थर्ड हाउस में कर्क राशि में आ जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप हो, मैं, आम खास कोई भी हो, आपने हमेशा नोटिस किया और इस डेट को हमेशा लोग याद भी रखते हैं कि महीने में 2-4 दिन कुछ ऐसे होते हैं जो हमारे काम को नहीं बनने देते हैं, हमें किसी तकलीफ में डाल देते हैं। कुछ ना हो तो टेंशन, डिप्रेशन और मन मस्तिष्क में तकलीफ देते हैं। <clears throat> ये वक्त तब आता है जब वृषभ राशि से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं, चौथे, आठवें, बारहवें जाएंगे, तकलीफ देंगे। इसी कड़ी में 1, 27, 28 मई को चौथे, 9, 10 मई को आठवें और 17, 18 मई को बारहवें रहेंगे। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ अलर्ट रहने वाले डेट्स ही मेरे पास है, शुभ डेट्स भी मेरे पास है। <clears throat> देखिए, सबसे पहले 4, 5, 6, 11, 12, 15, 16, 24, 25, 26 मई को गुरु चंद्रमा का केंद्र का संबंध बनाएगा महान गज केसरी योग। 24, 25, 26 मई को थर्ड हाउस में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग रहेगा। 13 मई तक ट्वेल्थ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग और 9 मई तक मंगल और बुध का परिवर्तन राजयोग रहेगा। और इस पूरे महीने टेंथ हाउस में शश योग रहेगा।
ग्रहों के साथ साथ देवी देवता भी आपको बड़ा आशीर्वाद देंगे। एक मई मोहिनी एकादशी, उन्नीस मई शनि जयंती, इकतीस मई निर्जला एकादशी। आइए बिजनेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं। Food and beverages, hotel, restaurant, construction, properties, mining से जुड़े हुए लोगों को बड़े लाभ मिलेंगे। टूर्स एंड ट्रैवल वाले लोगों को थोड़ी तकलीफ आ सकती है। वहीं जो लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं उनको कोई लीगली तकलीफ आ सकती है, ध्यान रखना होगा। बिजनेस के कारक बुध का सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष रहेगा। आप कुछ रॉन्ग डिसीजन लेंगे इस महीने, जिस वजह से लेन देन में तकलीफ आ सकती है। अवेयरनेस जरूर रखिए। वैसे इस महीने लंबे समय से रुका हुआ पैसा आपका वापस आ सकता है स्पेशल प्रयास करने से। तेरह मई तक ट्वेल्थ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा, जिससे पिछले कुछ महीनों में आपके द्वारा किए गए इन्वेस्टमेंट का आपको रिटर्न अच्छा मिलेगा। कोई अच्छी डील आपकी हो सकती है। शनि की दसवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से बिजनेस में ज्यादा फायदे के लिए आप अपने मैक्सिमम टाइम को market watch, research and development में लगाइए तो आपको लाभ मिलेंगे। नौ मई तक मंगल बुध का परिवर्तन राजयोग, एनर्जी लेवल और कहीं ना कहीं क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज, इन दोनों का समावेश अगर आपने कर लिया तो लॉजिकली <clears throat> आप काम अच्छा कर पाएंगे। बस लीगल अवेयरनेस आपको रखनी होगी। इस महीने आपका कोई अपना ही व्यक्ति आपको धोखा देके जा सकता है और आपके अंदर आलस्य और लेट लतीफी ज्यादा आएगी, इस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशन की। इस पूरे महीने टेंथ हाउस में शश योग रहेगा, जिससे जॉब में अगर आप प्रमोशन, जॉब बदलना या कोई स्ट्रीम चेंज करना चाहते हैं, कोई ड्रीम प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, तो यह सपना साकार हो सकता है कि शनि अपनी डिग्री से आगे निकले हैं। तेरह मई तक सूर्य का टेंथ हाउस से पराक्रम और लाभ का संबंध रहेगा, जिससे आपका एक्सपीरियंस उत्साह देगा और सक्सेस के लिए नए रास्ते आपके खुलने वाले हैं। दस मई से मंगल की आठवीं दृष्टि टेंथ हाउस पर होने से वर्कोहॉलिज्म, प्रोफेशनलिज्म, ये दोनों आपके भीतर रहेगा, जिससे आप बॉस की आंखों के तो तारा बन जाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं कलीग के आंखों में खटकने लग जाएंगे। इसको आपको मैनेज करना है। तेरह मई तक ट्वेल्थ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा, जिससे अनएम्प्लॉयड पर्सन को प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल सकती है, नए अवसर आपको मिल सकते हैं। कुछ नया हुनर सीखना और ट्रैवल में बिजनेस विद प्लेजर हो सकता है, इसलिए आप अलर्ट रहें और हमेशा पूरा मैनेजमेंट करके चलिए, यह महीना आपका हो सकता है। आइए बात करते हैं मंथली वास्तु टिप की, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अकॉर्डिंग टू वास्तुशास्त्र, घर के रसोई घर का वास्तु बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। आप अपने किचन में शीशा न लगाएं। गैस का चूल्हा रसोई दक्षिण पूर्व कोने में होना चाहिए और खाना बनाते समय व्यक्ति का मुंह पूर्व की ओर हो तो श्रेष्ठ है। पीने का पानी किचन में उत्तर पूर्व की तरफ रखने से एनर्जी लेवल बढ़ता है। आइए बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
देखिए, दो मई तक तो मालव्य योग बन रहा है जो फैमिली लाइफ को देख रहे हैं, लेकिन तीन मई से शुक्र सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष बनाएँगे। तो लव पार्ट और लाइफ पार्ट में कुछ परिवर्तन आएँगे, कुछ तकलीफ आ सकती है, बेवजह का शक और कहीं कुछ गड़बड़ हो सकती है, ये ध्यान आपको रखना ही पड़ेगा। शनि की दसवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से मई महीने में घर परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आप कुछ स्पेशल काम कर पाएँगे जो प्रोफेशनली भी आपको लाभ दे सकता है। चौबीस, पच्चीस और छब्बीस मई को थर्ड हाउस में चंद्रमा और मंगल का महालक्ष्मी योग रहेगा, जिससे आपकी फ्रेंडशिप अच्छी रहेगी, आप लकी साबित होंगे, नया कोई कंपेनियन साथी आपको मिल सकता है। ट्वेल्थ हाउस में जो बुधादित्य योग है, गुरु विराजमान है, इस वजह से परिवार के साथ ट्रैवल करने का आपको मौके मिलेंगे, नया गुर सीखने का आपको मिलेगा, लेकिन झूठे लांछन आरोप ये आप पर लगने वाले हैं, इससे आपको बचना है। हड्डियों की तकलीफ आपको परेशान कर सकती है। घर का माहौल अच्छा बनाने के लिए दो या तीन बार आपको बड़े त्याग करने पड़ेंगे, कड़वे घूंट आपको पीने पड़ेंगे। बात करते हैं स्टूडेंट एंड लर्नर की। ट्वेल्थ हाउस में गुरु राहु का चांडाल दोष और गुरु का पढ़ाई की घर से षडाष्टक दोष, जिससे ऑनलाइन ऑफलाइन कुछ भी पढ़ाई है उस पर बुरा असर पड़ सकता है। आपके ध्यान न लगाने, लेट लतीफी, आलस्य और कहीं न कहीं गॉसिपिंग में टाइम लगाने की वजह से हो सकता है। आप अपने किसी दोस्त की वजह से फंस जाएँगे चंगुल में, ध्यान रखना होगा। नौ मई तक मंगल की चौथी दृष्टि पंचम भाव पर होने से हायर एजुकेशन में स्टूडेंट अपने सेमेस्टर एग्जाम में उम्मीद से बेहतर परफॉर्मेंस तब दे पाएँगे जब लगातार प्रयास करेंगे, चरे वेती चरे वेती। और तेरह मई तक ट्वेल्थ हाउस से सूर्य बुध का बुधादित्य योग है। अगर आप विदेश पढ़ने जाना चाहते हैं तो कोई टेक्निकल एरर हो सकता है। पूरी जाँच पड़ताल कंसल्टेंट से अपनी सलाह मशवरा लेने के बाद ही काम करें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने टीचर, कोच, मेंटोर के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे तो बड़े लाभ मिलेंगे। मैनेजमेंट, लॉ, टेक्नोलॉजी से स्टूडेंट को बड़े लाभ मिलेंगे, लेकिन जब मंगल थर्ड हाउस में चले जाएँगे तो शनि मंगल का षडाष्टक दोष मेडिकल स्टूडेंट के लिए तकलीफ दे सकता है। आइए बात करते हैं सेहत एंड ट्रैवल प्लान की। तीन बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएँ करने का अवसर मिलेंगे। पुराना रोग वापस आ सकता है, मानसिक बीमारी आपको परेशान कर सकती है क्योंकि जड़त्व दोष और चांडाल दोष आपको परेशान करेंगे। सर्दी, जुकाम, लू लगना, बुखार की तकलीफ आपको परेशान कर सकती है, लेकिन जब भी आप परेशान होंगे आपको सॉल्यूशन भी जरूर मिल जाएगा, तो आप एंजॉय करिए। इस महीने तीन बार आपको पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में, जैसा मैंने कहा है कि यात्रा करने का अवसर आपको मिलेंगे। मई महीने में अब आइए जानते हैं भूल कर भी क्या नहीं करें। कभी भी बुरा व्यवहार किसी बुजुर्ग व्यक्ति के साथ ना करें। बाथरूम में पानी फैला हुआ और नल टपकते हुए न हो। घर लौटने पर जूते, मोजे, चप्पल इधर उधर फेंकने के बजाय घर के बाहर रखने चाहिए। आइए बात करते हैं विशेष उपाय की।
19 मई शनि जन्मोत्सव पर प्रातः काल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर शनि महाराज का ध्यान करते हुए ओम ऐं ह्रीम श्रीम शनैश्चराय नमः 21 मिनट तक ये जाप करिए और काले और नीले रंग की कोई चीजें आप दान करिए और कहीं ना कहीं लोहा दान करना शुभ रहेगा। तेल से अभिषेक, दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करते हुए शनि महाराज का अभिषेक करना चाहिए। 30 मई श्री गंगा दशहरे पर आप घर पर ही नहाने के पानी में एक ढक्कन गंगा जल मिलाकर स्नान करिए। माता भगवती का ध्यान करते हुए गंगा स्तोत्र का पाठ करें। इससे घर, दुकान, ऑफिस, फैक्ट्री, व्यापार में बाधाएं दूर होगी। 31 मई निर्जला एकादशी पर भगवान श्री कृष्ण को मिश्री युक्त माखन का भोग लगाना चाहिए। राहगीर को पानी, ठंडाई और कहीं न कहीं शरबत पिलाएं। मटकी, पंखा, चटाई, कूलर, योगा मैट्स ये डोनेट करने से बहुत लाभ मिलता है, पुण्य मिलता है। मेरे प्रिय वृषभ राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। जय जय शनिदेव, जय जय शनिदेव। प्रिय साथियों, कलयुग में सबसे ज्यादा अगर भयभीत कोई इंसान किसी ग्रह से है तो वो शनिदेव है। जबकि शनिदेव ना तो किसी से दुश्मनी करते हैं और ना दोस्ती करते हैं। वो तो सिर्फ आपके अपने कर्मों के फल आपको देते हैं। लेकिन जाने और अनजाने में हमसे कई गलतियां हो जाती हैं, उसी से ही हम परेशान होते हैं। शनि की दशा, अंतर्दशा, शनि की ढैया, शनि की साढ़े साती, शनि का किसी प्रकार से अगर कुंडली में दोष है तो 19 मई शनि अमावस्या पर आप सभी को मैं आमंत्रित कर रहा हूं जोधपुर में। आप पधारिए, आपके हाथों से, आपके परिवार के हाथों से एक ऐसा अनुष्ठान करेंगे जिससे हमारे जीवन के सारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे। आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों से कुछ ऐसा अनुष्ठान करेंगे कि आपके जीवन में सदैव के लिए कष्ट समाप्त होकर सुख, समृद्धि और शांति आएगी। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।